आज मैं बना रही हूँ परवल की सूखी सब्ज़ी और साथ में moongdal, दोनों झटपट बनने वाली रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। साथ में चावल भी बनाऊँगी। Hello everyone, Reena D kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज का लंच बनाना शुरू करते हैं। ये परवल के ऊपर का हल्का सा छिलका उतार देंगे जिससे कि सब्ज़ी जो है वो सॉफ्ट बनेगा। उसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से धो लेंगे। परवल को पहले ही धो लेने से इसके अंदर पानी नहीं जाता है और ये अच्छे से फ्राई होता है। इसके आगे और पीछे का जो मुंह है वो कट कर लेंगे, फिर हम इसे बीच से कट कर लेंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे सरसों का तेल। जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो हम इसमें आधा चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे और इसे भी हल्का सा पकने देंगे। उसके बाद हम इसमें परवल डाल देंगे। एक तरफ से पहले हम इसे पकाएंगे, पीछे की तरफ से ढक देंगे मीडियम आंच पे और बीच-बीच में उलट-पलट करते रहेंगे। अब हम लहसुन और हरी मिर्च को कूट लेंगे। तो यहाँ पे चार से पाँच लहसुन और दो हरी मिर्च लेंगे और इसे दरदरा सा कूट लेंगे। अब हम सब्जी को दूसरी तरफ से फ्राई करेंगे। मीडियम आंच पे हम इसे पहले फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा छेद ऐसे कर देंगे ताकि मन, अंदर तक मसाले जाएं। आप चाहें तो पहले ही एक चीरा बीच से भी लगा सकते हैं। उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो करेंगे और लो फ्लेम पे ही सब मसाले डालेंगे। तो लहसुन और हरी मिर्च डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा हल्दी, जीरा और धनिया, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा ही मसाले डालेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च और नमक डाल देंगे। एक चुटकी हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है और इसे मिक्स कर देंगे। अब हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे, नहीं तो सब्ज़ी जल जाएगा। दाल तो रोज़ ही बनाना पड़ता है तो थोड़ा अलग-अलग तरीके का बनता है तो अच्छा लगता है। ये जो मूंग की दाल है ना, बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एकदम सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन आपको टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगेगा। दाल को धो करके डाल दिया है और इसमें एक छोटा प्याज और दो टमाटर, दो तीन लहसुन की कलियाँ, हल्दी, नमक और पानी डाल देंगे और हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि जब सीटी लगे तो पानी ऊपर ना आए। और इसमें दो से तीन सीटी लगा लेंगे, ये बहुत जल्दी पक जाता है। इधर जो परवल है उसके ऊपर से हल्का सा पानी के छींटे लगा लेंगे अगर नीचे से लगने लगे तो। और यहाँ पे जो परवल है वो बनकर के तैयार है। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगता है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप चाहें तो इसके ऊपर से नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और दाल चावल या फिर रोटी के साथ ही ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छा लगता है। बच जाता है तो बस रात को रोटी ही बनाना पड़ता है, सब्ज़ी नहीं बनता है। और यहाँ पे देखिए दाल भी पक गया है तो इसे हम थोड़ा सा हिला लेंगे ताकि सारी चीज़ें मैश हो जाए। और उसके ऊपर से धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ, एक चुटकी गरम मसाला, थोड़ा सा घी या बटर डाल देंगे।
जिससे कि इस दाल का स्वाद और भी बढ़ जाता है, दाल तड़के जैसा टेस्ट आता है। मैंने इसमें तड़का लगाया है जिसमें है जीरा, लाल मिर्च, हींग और ऊपर से कसूरी मेथी डालकर दाल को छौंक दिया है। इस गर्मी में इससे बढ़िया लंच हो ही नहीं सकता। आजकल परवल भी बहुत मिल रहा है, तो आप इसे ट्राई कीजिए। दाल चावल तो मेरा फेवरेट है। और लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। साथ में थोड़ी सी अचार और दही है। Thank you.